इस वीडियो में हम लोग JSSC je से रिलेटेड अपडेट के बारे में बात करेंगे और ये अपडेट फाइनल आंसर की के रिगार्डिंग होगी और आप लोग को ये भी बतलाएंगे इस वीडियो में कि रिजल्ट कब तक आने वाला है। तो डिटेल्स में सारे कुछ वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल engineer mind को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो आज ही आप देख सकते हैं Jharkhand डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा आवश्यक सूचना दिनांक 9/12/2022 को ये प्रेस रिलीज किया गया है। तो हमने बतलाया था भी, बहुत किसी को कमेंट करके पूछा था कि कब तक आएगा रिजल्ट और क्या फाइनल आंसर किया आएगा। तो मैंने बतलाया था कि जब तक फाइनल आंसर की नहीं आएगा तब तक रिजल्ट नहीं आएगा। तो रिजल्ट के बारे में भी हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग देखते हैं कि किसका किसका मार्क्स बढ़ने वाला है, कौन सा शिफ्ट में कितना मार्क्स बढ़ेगा। तो ऑलमोस्ट सारे शिफ्ट में कुछ ना कुछ मार्क्स, किसी का आठ मार्क्स बढ़ रहा है, किसी का बारह, किसी का सोलह, इस टाइप से बहुत मार्क्स किसी न किसी का बढ़ रहा है। हर एक शिफ्ट में सबके मार्क्स बढ़ रहे हैं। तो ये एक प्लस पॉइंट है। और कट ऑफ कितना जाएगा इसके बारे में भी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, अब फाइनल आंसर की आने के बाद हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि फाइनली कट ऑफ कितना जा सकता है सिविल, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल सारे ब्रांच का। तो सबसे पहले आपको बता दें यहाँ पर कि फाइनल आंसर की जो होता है वो लास्ट होता है और उसमें कोई भी ऑब्जेक्शन जो होता है वो नहीं एक्सेप्टेबल नहीं होता है। तो जो फाइनल आंसर की होता है उसके बाद कोई भी ऑब्जेक्शन एक्सेप्टेबल नहीं होता है। तो इसमें भी लास्ट में लिखा गया है कि कोई भी ऑब्जेक्शन अब एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा कमीशन की तरफ से। तो आपको बता दें कि जो आंसर की था, मॉडल आंसर की, वो ग्यारह नवंबर को ही रिलीज़ किया गया था। तो अप्रॉक्स वन मंथ के बाद ये फिर बारह मीन्स ग्यारह नवंबर को जब रिलीज़ किया गया था तो फिर बारह नवंबर से अठारह नवंबर तक ये ऑनलाइन ऑब्जेक्शन एक्सेप्ट करने के लिए लिंक दिया गया था। तो ऑनलाइन ऑब्जेक्शन जिसने भी डाला था और इनफैक्ट हम लोगों ने भी डाला था, तो उसमें से बहुत से क्वेश्चंस का आंसर जो है वो चेंज हुआ है और बहुत से क्वेश्चंस का आंसर गलत, ऑप्शंस ही गलत था, तो उसको मार्क्स सबको मिल जाएगा उसका मार्क्स। तो हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करते हैं और आगे भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। औपबंधिक उत्तर कुंजी पर अभ्यर्थियों से प्राप्त आपत्तियों पर विशेषज्ञों की समिति द्वारा सम्यक विचारोपरांत उक्त परीक्षा के अधीन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर को संशोधित करते हुए अंतिम उत्तर कुंजी प्रकाशित की जाती है।
तो ये लास्ट है और इसके बाद अब कोई भी आंसर की नहीं आएगा, ये फाइनल आंसर की है। तो मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग की तो क्वेश्चन आईडी जो है वो यहाँ पर दिया गया है two seven six four nine four two seven six seven. तो इसका आंसर जो मॉडल आंसर में दिया था वो twenty three point five newton per M M square है, बट ये आंसर नहीं होगा। जो ऑप्शंस होना चाहिए था वो ऑप्शंस में मल्टीपल चॉइस जो चार ऑप्शंस था उसमें से वो ऑप्शंस था ही नहीं थी, इसके लिए ये क्वेश्चंस गलत माना गया है इसका ऑप्शन। तो इसका मार्क्स जो अटेम्प्ट किए हैं, जो अटेम्प्ट नहीं भी किए हैं, उन लोगों को सबको तीन मार्क्स मिल जाएगा, थ्री मार्क्स इसका मिल जाएगा जो भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं। अब क्वेश्चन आईडी ये है तो किस शिफ्ट में है वो उस पर डिपेंड करता है कि किस शिफ्ट में ये क्वेश्चन आईडी था। नेक्स्ट बात करते हैं कि सेकंड में है सेवेंटी नाइन क्वेश्चन आईडी ये जो दिया हुआ है, तो इसमें पहले जो मॉडल आंसर था उसमें सोलह परसेंट था, सिक्सटीन परसेंट, लेकिन बाद में चेंज करके फोर परसेंट था। तो जो लोग पहले सोलह परसेंट लगा करके मॉडल आंसर की सोच रहे थे कि मेरा आंसर सही हो गया, तो उसका आंसर फाइनल आंसर की आने के बाद गलत हो गया है और उसका मार्क्स अब कम हो गया है। और जो लोग फोर परसेंट लगाए थे उसका मार्क्स इंक्रीज हो गया, तीन मार्क्स लोगों का बढ़ गया। लेकिन जो जो आंसर गलत हुआ उन सब आंसर का मार्क्स सारे कैंडिडेट्स को मिल जाएगा अगर वो इस शिफ्ट में है तो। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो आईडी है एट सेवन फाइव, तो इसका जो आंसर ऑप्शंस में दिया था मॉडल आंसर में minus forty degree Celsius and three fifty seven degree Celsius, तो ये ऑप्शंस सही नहीं है और जो ऑप्शन सही होना चाहिए था वो ऑप्शंस दिया ही नहीं था क्वेश्चंस में, मल्टीपल चॉइस में, तो ये भी क्वेश्चंस गलत माना गया है। तो इसका भी मार्क्स सारे कैंडिडेट्स को तीन मिल जाएगा, जो अटेम्प्ट किए हैं क्वेश्चंस उसको भी और जो नहीं भी किए हैं उन लोगों को भी। इसके बाद हम लोग बात करते हैं सारे मैकेनिकल के हैं। फिर बात करते हैं क्वेश्चन आईडी फाइव नाइन्टी एट, तो इसमें से पहले जो मॉडल आंसर था उसमें से four same maximum pressure and temperature and cycle efficiency of diesel cycle is more than Otto cycle, तो ये मॉडल आंसर में था, लेकिन अभी चेंज करके यहाँ पर बतलाया गया for same maximum pressure and temperature the heat supplied in Otto cycle is more than diesel cycle, तो ये वाला आंसर करेक्ट होगा। तो जो इसको अटेम्प्ट किए थे और पहले जिन लोगों ने मैच किया था कि ये वाला आंसर जो है हमारा सही है मॉडल आंसर के अकॉर्डिंग, तो उसका मार्क्स अब घट गया है। और जो ये वाला आंसर लगाए थे ऑप्शंस, उन लोगों का मार्क्स तीन मार्क्स और इंक्रीज हो गया है। नेक्स्ट आईडी है सिक्स जीरो टू, तो इसका आंसर ऑप्शंस जो दिया हुआ था ये, तो ये ऑप्शंस सही नहीं था आंसर, और जो आंसर सही होना चाहिए था वो ऑप्शंस में दिया ही नहीं था, तो इसका भी क्वेश्चंस जो है वो गलत माना गया, ये पूरा क्वेश्चन ही डिलीट कर दिया गया है। तो इसका मार्क्स भी सबको मिल जाएगा। आप कौन सा शिफ्ट में है आप देख लेना, क्योंकि एग्जैक्टली मुझे क्वेश्चन आईडी पता नहीं है कौन सा शिफ्ट में था, क्योंकि मैकेनिकल का था तो सिविल के बारे में मैं बता सकता हूँ, बट मैकेनिकल का आइडिया नहीं है कि हाँ कौन सा शिफ्ट में कितना कौन सा आईडी था। द मैकेनिकल इफिशियंसी इंक्रीजेज, यहाँ नेक्स्ट आईडी जो है सिक्स जीरो एट, तो मैकेनिकल इफिशियंसी इंक्रीजेज ये मॉडल आंसर की में दिया हुआ था, बट सही ऑप्शंस ये नहीं है, और जो सही ऑप्शंस है वो ऑप्शंस में दिया ही नहीं गया था क्वेश्चन के ऑप्शंस में, तो इस क्वेश्चन को भी गलत माना गया है और इसका मार्क्स सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स फिर से मिल जाएगा और सबको मिलेगा, जो अटेम्प्ट किए थे वो भी, जो अटेम्प्ट नहीं भी किए थे उन लोगों को भी। इसके बाद फिर सेवन नंबर क्वेश्चन जो है to increase the effective heat head of water, तो इसमें से जो है ये ऑप्शन जो है ये ऑप्शन गलत था और जो सही ऑप्शन है वो दिया ही नहीं था क्वेश्चंस के ऑप्शंस में, तो इसीलिए ये क्वेश्चंस को भी गलत माना, इसमें भी तीन मार्क्स सबको मिल जाएगा जो सेवन सीरियल नंबर है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में भी वही कंडीशन है, कुछ कुछ क्वेश्चंस डिलीट हुआ है और कुछ क्वेश्चंस का आंसर फिर से चेंज किया गया है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स फिफ्टीन छः सौ पंद्रह जो है क्वेश्चन आईडी, उसमें वन पॉइंट टू फाइव था but three point seven five change करके, तो बहुत से लोग जो मॉडल आंसर की मैच करके अपना देख रहे थे, आंसर की मिला रहे थे, मैच कर रहे थे, तो उन लोग सोच रहे थे कि ये वाला मेरा सही हो गया, बट उन लोग का गलत है। और जो लोग थ्री पॉइंट सेवन फाइव टिक करे थे उन लोगों का सही हो गया, और जिसका ये वाला अकॉर्डिंग था वो उसका माइनस थ्री मार्क्स हो गया, और जिसका जो ये करेक्ट ऑप्शंस टिक किए थे तो उसका तीन मार्क्स और इंक्रीज हो गया। इसके बाद क्वेश्चन आईडी वन जीरो फोर जो है उसमें सेवन पॉइंट नाइन फाइव था, बट ये ऑप्शन सही नहीं है, और जो ऑप्शन सही है वो क्वेश्चंस में दिया ही नहीं था, तो ये क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया। इसमें सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा, सारे कैंडिडेट्स को।
इसके बाद फिर हम लोग बात करते हैं सिविल इंजीनियरिंग की, जो कि ज़्यादा कैंडिडेट्स इसी में है और इसमें बहुत सारे लोगों ने एग्ज़ाम भी दिया है और बहुत सारे सीट भी है इसमें। तो ग्राउंड लेवल ओजोन होना चाहिए क्वेश्चन आईडी का आंसर जो मॉडल आंसर की के अकॉर्डिंग था नाइन नाइन सेवन, बट इसका जो ऑप्शंस था सही ऑप्शंस वो इसमें दिया ही नहीं था क्वेश्चंस में, इसीलिए इसको नेगलेक्ट कर दिया गया है। मीन्स ये क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया और इसका मार्क्स सारे को मिल जाएगा। मीन्स ये क्वेश्चन का ऑप्शंस रद्द कर दिया गया, मीन्स सबको तीन मार्क्स इसमें ऐड कर दिया जाएगा, सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स देगा, जो अटेम्प्ट किए थे उनको भी और जो अटेम्प्ट नहीं किए थे उनको भी तीन मार्क्स मिल जाएगा। फिर दूसरा क्वेश्चन आईडी जो है एट फिफ्टी थ्री, उसमें तीन सौ मॉडल आंसर की में आंसर दिया था, बट जो ऑप्शंस होना चाहिए था वो था ही नहीं ऑप्शंस में, तो इसीलिए ये क्वेश्चन को भी रॉन्ग माना गया है। तो सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन ज़ीरो फोर जो है साउथ ईस्ट जो होता है बियरिंग निकालते हैं हम लोग, फोर्टी नाइन डिग्री होना चाहिए था, बट आंसर जो है मॉडल आंसर में दिया था फोर्टी नाइन डिग्री, तो जो लोग ये टिक किए थे उसका गलत है और सही आंसर जो है वो साउथ फिफ्टी फाइव डिग्री ईस्ट है। और इन लोगों जो लोग पहले लगाए थे इसमें और मॉडल आंसर में मार्क्स तीन मार्क्स ऐड कर लिए थे, तो अब उन लोग का तीन मार्क्स डिक्रीज हो गया है और सही आंसर जो लगाए थे S fifty five degree south fifty five degree to east, तो इन लोगों का तीन मार्क्स और बढ़ गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर जो है नाइन थर्टी थ्री, तो इसमें से E is equal to two C into one plus mu होता है, जो modulus of rigidity and modulus of elasticity and Poisson ratio के बीच का जो आपका रिलेशन होता है। तो ये ऑप्शंस सही नहीं है, जो ऑप्शंस होना चाहिए था क्वेश्चंस का वो ऑप्शंस इसमें दिया ही नहीं था और इसीलिए इसको क्वेश्चन को गलत माना गया है। तो सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा। अब क्वेश्चन आईडी किस शिफ्ट में था वो एक्चुअली आइडिया नहीं है, क्योंकि बहुत सारे शिफ्ट था सिविल का। इसके बाद हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन आईडी एट ट्वेंटी की। तो एट ट्वेंटी में जो क्वेश्चन मॉडल आंसर में था वो आंसर दिया था thirty point zero four centimetre, but जो ऑप्शन सही होना चाहिए था, जो आंसर सही तो वो ऑप्शन में दिया ही नहीं था, इसीलिए इसको भी कैंसिल कर दिया गया और तीन मार्क्स सारे कैंडिडेट्स को मिल जाएगा। इसके बाद वर्टिकल फॉल की बात करें, जो ऑप्शन आईडी है क्वेश्चन आईडी एट फोर्टी नाइन, तो इसमें से वर्टिकल फॉल मॉडल आंसर में दिया था, बट जो ऑप्शंस होना चाहिए था वो ऑप्शंस था ही नहीं या क्वेश्चन गलत है, ऐसा भी हो सकता है। तो इसमें से भी सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा। और क्वेश्चन आईडी एट नाइन्टी टू में बात करें तो maximum free moment ordinate for A B is equal to one seventy kilo newton metre and B C is equal to three thirty kilo newton metre. तो इसमें से क्या है कि पहले जो मॉडल आंसर था तो जो ये टिक किए थे और उन लोग को लग रहा था कि मेरा सही है, और तीन मार्क्स ऐड कर लिए थे अपना, तो उन लोगों का मार्क्स अब डिक्रीज हो गया है और सही answer B C is equal to three twenty kilo newton metre दिया है। बट ये क्वेश्चन जो है ये थ्री ट्वेंटी होना चाहिए था और सही आंसर जो है वो थ्री ट्वेंटी ही है, समझे। तो बहुत से लोगों ने ये टिक किया था तो उसका गलत हो गया और ये वाला सही है जो टिक किए थे। फाइव एम एम दिया हुआ है क्वेश्चन आईडी एट नाइन्टी एट का, बट जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शंस में नहीं था, तो इसीलिए क्वेश्चंस को गलत कर दिया। सारे कैंडिडेट्स को मिल जाएगा थ्री मार्क्स। इसके बाद हम लोग बात करते हैं वन सिक्सटी एम एम। तो वन सिक्सटी एम एम जो है इसमें क्वेश्चन आईडी नाइन जीरो सेवन, तो ये ऑप्शंस में दिया हुआ था मॉडल आंसर की के अकॉर्डिंग यही आंसर सही था, बट जो आंसर सही होना चाहिए था ऑब्जेक्शन के बाद वो ऑप्शंस दिया ही नहीं था इसमें, तो इसीलिए ये ऑप्शंस ये क्वेश्चंस को रद्द कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया, इसलिए सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स इसमें ऐड कर दिया जाएगा, मिल जाएगा, जो अटेम्प्ट किए थे उनको भी और जो अटेम्प्ट नहीं किए थे उनको भी। इसके बाद हम लोग बात करते हैं general engineering and general studies की। तो इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस डिलीट हुए हैं, जैसे 156 जिसमें 0.125 डब्लू दिया हुआ था ऑप्शंस में, बट ये ऑप्शन सही नहीं है और जो ऑप्शन सही है तो वो इसमें दिया ही नहीं था, तो इसलिए इसको भी क्वेश्चन को रॉन्ग कर दिया गया है, गलत मान लिया गया और सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा। इसके बाद 166 क्वेश्चन आईडी जो है वो सुपर हीटर, सुपर हीटर में भी जो ऑप्शंस इस क्वेश्चंस में होना चाहिए था वो नहीं है, बट मॉडल आंसर में ये आंसर सही माना गया था, बट लास्ट में जब हम लोग ऑब्जेक्शन किए तो बताया कि ये क्वेश्चन ही गलत है, तो इसीलिए सारे कैंडिडेट्स को फिर से तीन मार्क्स मिल जाएगा। और फिर यहाँ पर जो नेक्स्ट आईडी है टू टू फाइव, तो इसमें भी आंसर ए होना चाहिए था मॉडल आंसर की के अकॉर्डिंग, बट ये आंसर गलत है और ऑब्जेक्शन करने के बाद जो आंसर बतलाया गया था तो वो ऑप्शंस इसमें सही था ही नहीं, इसीलिए इसको रॉन्ग माना गया है। तो इसमें भी सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाए। क्वेश्चन आईडी आप देख लेना टू टू फाइव। इसके बाद इसका जो आंसर है two four eight nine question ID, तो इसका आंसर मॉडल आंसर किए में विनोद बिहारी माथुर दिया है, बट जो ऑप्शंस होना चाहिए था वो था ही नहीं ऑप्शंस में, और क्वेश्चंस भी हो सकता है गलत था, इसी वजह से इस क्वेश्चंस को डिलीट कर दिया गया है और कैंसिल कर दिया गया, सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा। Its radius radius increase question ID five zero eight, तो इसका भी आंसर ऑप्शंस गलत था, जो ऑप्शन सही होना चाहिए था वो नहीं था, इसलिए क्वेश्चन क्वेश्चन भी गलत हो सकता है, इसी वजह से ये इसमें सारे कैंडिडेट्स को मिल जाएगा, क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है वन पॉइंट फाइव एम्पियर होना चाहिए सेवन वन टू जो आईडी है क्वेश्चन आईडी, तो इसमें आंसर मॉडल आंसर की में इसको सही माना गया था, बट जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ऑप्शंस में था ही नहीं थी, इसीलिए इस क्वेश्चन को भी डिलीट कर दिया गया है। सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा। तो आप अपना शिफ्ट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आईडी मैच कर सकते हैं कि कितना, तो हर एक शिफ्ट में आपको कम से कम नौ दस मार्क्स इंक्रीज हो रहा है सारे कैंडिडेट्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन आईडी है सेवन फिफ्टीन सात सौ पंद्रह, तो L is equal to five angle ninety degree इस टाइप से होना चाहिए था। तो यहाँ पर अब बतलाया गया है जो सही आंसर वो ये है। तो जो ये वाला आंसर करेक्ट किए थे उसका गलत है और ये वाला सही है। तो जो ये वाला किए थे तो उसका तीन मार्क्स घट जाएगा और जो ये वाला टिक किए थे उसका तीन मार्क्स बढ़ जाएगा। इसमें भी वही कंडीशन है, question ID seven twenty five very high जिन लोगों ने टिक किया था वो गलत है और यहाँ वेरी स्मॉल होना चाहिए था, जो ये वाला टिक किए थे उसका आंसर करेक्ट है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन आईडी, तो इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस डिलीट भी हुआ है और बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर चेंज भी हुआ है। तो यहाँ पर 733 क्वेश्चन आईडी निगेटिवली चार्ज होना चाहिए था, बट मॉडल आंसर की के अकॉर्डिंग बस जो फाइनल आंसर किया है उसमें इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होना चाहिए। तो ये करेक्ट आंसर है। जो ये वाला टिक लगाए थे उसका तीन मार्क्स घट जाएगा मॉडल आंसर की के अकॉर्डिंग। अब जो ये है तो इसमें मार्क्स किसी का बढ़ जाएगा और किसी का घट भी सकता है। इसके बाद सेवन थर्टी सिक्स जो है सेचुरेटेड वेपर स्टेट, इसमें भी क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया, सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाए क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन गलत था या ऑप्शन सी गलत है। इसके बाद सेवन फोर्टी फाइव जो है इसमें पेनिट्रेशन दिया हुआ था मॉडल आंसर की में, बट ये गलत है, तो सारे कैंडिडेट्स को तीन मार्क्स मिल जाएगा इसमें भी। इसके बाद फ्लोर फाइव है तो इसमें कोई चेंज, इसमें फ्लोर फाइव दिया तो इसमें पूरा कोई चेंजिंग नहीं है, तो इसमें क्वेश्चन को ही डिलीट कर दिया गया है। और इसमें पता नहीं क्या है, नीचे हम लोग देखते हैं कंपैक्टिव इफोर्ट है तो लेकिन होना चाहिए टेम्परेचर, तो जो कंपैक्टिव इफेक्ट लगाए थे उसका मार्क्स घट जाएगा और जो टेम्परेचर लगाए थे वो उसका मार्क्स बढ़ जाएगा। इसके बाद ऑटो साइकिल जो लगाए थे तो उनका जो मतलब अटेम्प्ट किए थे नहीं भी किए थे ये क्वेश्चंस, तो उन लोगों का मार्क्स जो है वो सबको मिल जाएगा और इसमें तीन मार्क्स सबको इंक्रीज हो जाएगा। बाकी जो इंस्ट्रक्शन है देखते हैं क्या है। उक्त प्रश्नों के अतिरिक्त अन्य सभी प्रश्नों की उत्तर कुंजी वही होगी जो औपबंधिक उत्तर कुंजी के माध्यम से संसूचित है। स्तंभ चार में जिन प्रश्नों के विरुद्ध एक्स अंकित है ऐसे प्रश्न रद्द प्रश्न है जिसमें उस विषय की परीक्षा में सम्मिलित अभ्यर्थियों को पूर्ण अंक प्रदान किए जाएंगे। उक्त अंतिम उत्तर कुंजी के विरुद्ध किसी तरह की आपत्ति आवेदन मान्य नहीं होगा। तो आपको बता दें कि ये जो है तो ऑब्जेक्शन जो किया था उन लोगों जो लोग भी, तो उसके अकॉर्डिंग फिर से ये मॉडिफिकेशन करके दिया है, करेक्ट आंसर करके। तो ये फाइनल आंसर किया और कोई भी अब एप्लीकेशन इसके ऑब्जेक्शन में एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। और आपको बता दें जो कटिंग था एक्स मतलब कटा हुआ था, इसमें सारे कैंडिडेट्स को मार्क्स मिल जाएगा उस क्वेश्चन के। तो उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा। अब कटअप के बारे में अगर वीडियो हम लोग बात करें तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। और रिजल्ट कब तक आएगा, रिजल्ट आपको बता दें कि रिजल्ट 15 दिसंबर के बाद ही आने वाला है। तो आप वेट करें और जैसे ही अपडेट कोई भी आता है तो हम आपको ज़रूर इस चैनल के माध्यम से बताएंगे। तो उम्मीद है आपको ये सारा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा। तो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर देना।